कि में डाला जाता है और वो वाइरस जो है एंटी बॉडिस पैदा करता है और वो एंटी बॉडिस हमारी इम्यून सिस्टेम में चली जाती है उस एंटी बॉडिस की स्कैन कोपी हमारे इम्यून सिस्टेम के अंदर होती है जैसे ही हमारे अंदर वाइरस आता है तो हमारा इम् किवल वैक्सिन के द्वारा ही मिलती है क्या कोई ओर सोर्स नहीं है कि एंटिबोडी बनती कैसे हैं तो दूस्तों मैं आपको बताना चाहिए कि आज की डेट में आपको अपनी बॉडी ठीक करने से ज्यादा अपने दिमाग को ठीक रखना है आज आपको मेंटली टॉर्चर कि बहुत जुरूरिए अगर आपका माइड स्टॉंग नहीं है तो आप उने बाडी को स्टांग कभी नि कर सकते हैं आज बहुत एससे बॉडी बिल्डर होंगे बहुत अच्ची बाडी लिए हैं लेकिन माइड सेusterंग नहीं हैं इसे परेशान हैं और इसलिए इतना बिमार ब चैनल जब आपके किसी प्यारे से दोस्त का फोन आजाए ना और वो गाली दें के आप से बात करें कि तुह है कहां आजकल तब बनती हैं यह अन्टिवाडी आपके इंदर वो जो खुशी आपके अंदर आती हो उससे बनती है यह अन्टिवाडी जब कोई ऐसी वीडियो आपको बोलता है, आरे यार टेंशन चोड़ना हूँ ना, तब बनती हैं यह अंटीबोडीज। जब आपको बहुत परेशान हो घर में और आपका पार्टनर आके आपको हाथ पगड़के बोले कि टेंशन लेने की जोत नहीं है, हम दोनों मिलकर इस प्रॉलम को सॉट आउट कर लेंगे, तब बनती हैं यह अंटीबोडीज। कि आप किसी भी दुख से, किसी भी परेशानी से, जवर्दस्त लड़ाई और लोहा ले सकते हैं। फिलाल दोस्तों आपको इन एंटीबोडीज की जरूद है। आजका जो माहूल चल रहा है, यह आपको बोडीज से ज़्यादा आप अपके माइंड को स्टॉंग करना है। तो प्लीज आप लोग अपने माइंड को स्टॉंग रखें और सोचें की चल क्या रहा है, ताकि आगे आप लोग एक सही डिसिन ले सकाए। मुझे उमीद है कि आप मेरी कुछ बातों पर अमल जरूर करेंगे और अभी से एंटीबोडीज बनाना शुरू कर देंगे। आपका इम्मून सिस्टम जवर्दस सिस्टम होगा। अगर बात ठीक लगी, कमेंट्स बख में जरूर लिखेगा। लाइक करना अगर करेंगे।